अब हम इस तराजू का इस्तेमाल करेंगे ये पता करने के लिए कि कोई चीज़ का वज़न कुल कितना है। यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि ये जो बूढ़ा करेला है, इस बूढ़े करेले का वज़न कुल कितना है। यहाँ पर हमारे पास ये बूढ़ा करेला है, ये छोटा सा आदमी, और यहाँ पर तीन ब्लॉक और हैं बाईं ओर की तरफ़। तो यहाँ बाईं ओर हमारे पास है बूढ़ा करेला धन तीन ब्लॉक, और यहाँ इस तराजू के दाईं ओर हमारे पास कुल आठ ब्लॉक हैं। तो बूढ़ा करेला धन तीन ये बराबर है कुल आठ ब्लॉक के। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ इस तराजू के किसी ओर से कोई चीज घटा दें या बढ़ा दें तो ये तराजू किस तरह से डगमगा जाएगा। यहाँ पर अगर मैं दाईं ओर से एक ब्लॉक घटा दूं तो ये मैंने एक ब्लॉक घटा दिया, तो हमें दिख रहा है कि यहाँ पर हमारा बायां ओर भारी हो गया और हमारा ये दायां ओर हल्का होने की वजह से ऊपर उठ चुका है, ये ऊपर आ गया है अभी, और हमारा ये तराजू अब बराबरी पर नहीं है। तो अब हम ये नहीं कह सकते कि हमारा बायां पक्ष हमारे दाएँ पक्ष के बराबर है, क्योंकि हमने दाएँ पक्ष से तो एक ब्लॉक हटा दिया, लेकिन हमारे बाएँ पक्ष में कुल अभी भी उतना ही भार मौजूद है, इसलिए हमारा ये तराजू एक तरफ़ झुक जाता है। तो बूढ़े करेले के वज़न का पता लगाने के लिए हमें दरअसल यहाँ पर बाईं या दाईं ओर से कुछ ब्लॉक जोड़ने या घटाने हैं ताकि हमारे बाईं ओर सिर्फ ये बूढ़ा करेला बचे। और जब हमारे बाईं ओर तराजू के सिर्फ बूढ़ा करेला बचेगा और दाईं ओर जब हमारे कुछ ब्लॉक बचेंगे तो हमारा तराजू बराबरी पर होना चाहिए। तो उस स्थिति में हम कह पाएँगे कि जो हमारे ब्लॉक बचे हैं दाईं ओर, वही हमारे बूढ़े करेले का वज़न है। तो चलिए शुरू करते हैं पता लगाना कि बूढ़े करेले का वज़न कितना है। इसके लिए पहले मैं यहाँ पर वापस से अपना वो ब्लॉक जोड़ देती हूँ जो मैंने पहले घटाया था शुरू शुरू में। तो ये मेरी पहली वाली स्थिति में ही आ गया। तो दरअसल अब यहाँ इस तराजू के बाईं ओर से मुझे इन तीनों ब्लॉक को घटाना है। अगर मैं इन्हें हटा देती हूँ तो इधर सिर्फ बूढ़ा करेला बचेगा और मुझे मेरे बूढ़े करेले का वज़न मिल जाएगा। चलिए घटाना शुरू करते हैं। ये मैंने एक ब्लॉक घटा दिया, लेकिन अगर मैंने एक ब्लॉक अपनी बाईं ओर से घटाया है तो मेरा ये तराजू डगमगा गया फिर से, मेरा बायां ओर हल्का हो गया है, इसलिए ये ऊपर की तरफ उठ गया है। और अब इसको बराबर करने के लिए मुझे अपने दाईं ओर से भी एक ब्लॉक घटाना होगा। तो जब मैंने एक ब्लॉक दाईं ओर से घटाया तो मेरा ये तराजू बराबर हो गया। चलिए इस चीज को दोबारा से करेंगे और फिर से एक ब्लॉक में घटा देती हूँ बाईं ओर से, और यही काम मैं दाईं ओर भी करूंगी। मुझे लग रहा है हम करीब आ रहे हैं। एक ब्लॉक और घटा देते हैं दोनों तरफ से। यहाँ से हमें दिख रहा है कि बाईं ओर सिर्फ बूढ़ा करेला बचा है और दाईं ओर हमारे पास पांच ब्लॉक बचे हैं, और दरअसल ये तराजू बराबरी पे भी है। तो हम कह सकते हैं कि बायां पक्ष दाएँ पक्ष के बराबर है और बूढ़े करेले का वजन पांच ब्लॉक के बराबर है।
और यहाँ पर क्या हुआ, इसे हम बीजगणित की मदद से बहुत आसानी से समझ सकते हैं। अगर हम मान लें कि हमारे बूढ़े करेले का वज़न x था, अगर इसका वज़न x है तो यहाँ पर शुरू शुरू में हमें दे रखा था कि x धन तीन ब्लॉक ये बराबर है आठ ब्लॉक के, जैसा यहाँ पर हमें दिया हुआ है। और फिर धीरे धीरे हमने दोनों ओर से तीन ब्लॉक घटा दिए, यानी कि मैंने अपने बाएँ पक्ष में से भी तीन ब्लॉक घटाया और फिर अपने दाहिने पक्ष से भी तीन ब्लॉक घटाया। इसका मतलब है कि जो काम मैं बाएँ पक्ष में कर रही हूँ, वही काम मैं अपने दाएँ पक्ष में भी कर रही हूँ। तो चलिए देखते हैं कि ये किस चीज़ के बराबर है। यहाँ पर तीन में से तीन जाएगा तो मेरे पास कुछ भी नहीं बचेगा। यहाँ पर सिर्फ़ x बचा मेरे पास बाएँ पक्ष में। तो यहाँ बचा मेरे पास x और यहाँ दाएँ पक्ष में अगर हम आठ में से तीन घटा देंगे तो ये बराबर होगा पाँच के। और यहाँ हमें आखिरी में यही मिला था कि हमारे बूढ़े करेले का वज़न बराबर था पाँच ब्लॉक के तो x बराबर है पाँच के।